हेलो दोस्तों, क्या हाल है? आशा करता हूँ यार आप सब बढ़िया होंगे। तो यार मेरे पास जो है ना एक email आया हुआ था और उसमें एक भाई ने ना बड़ा ही लंबा चौड़ा क्वेश्चन पूछा हुआ था कि यार मैं blogging सीख तो रहा हूँ, मैंने कई सारे वीडियोस देख लिए ना, बट फाइनली मुझे ये जानना है कि मैं ब्लॉग बना करके या blogging में घुस करके कब एक लाख रुपए कमा पाऊँगा, कब मेरे ब्लॉग पे जो है वो traffic आ पाएगा और कई सारी चीज़ें जो इस तरीके से लिखी हुई थी। तो इस मुद्दे पे यार बात करते हैं क्योंकि इस तरीके की मेरे पास कई सारे यार ईमेल्स भी आ चुके हैं और कई सारे कमेंट्स आते रहते हैं कि भाई blogging में कब सक्सेस मिलेगी, कब traffic आ जाए, कब मैं जो है वो earning जनरेट कर पाऊँगा। तो चलो यार थोड़ा सा मैं आपकी आंखें खोलने का, दिमाग खोलने का इस वीडियो में ट्राई करता हूँ कि हो सकता है आपने क्या है ना बड़ा ही इसको हल्के में ले लिया हो। देखो यार पहली बात तो क्या है ना कि ये जो blogging हो गई ना, या मैं कहता हूँ Youtube हो गया, ये ये जितने भी ऑनलाइन मेथड है यार ऑनलाइन पैसे कमाने के ना, ये यार स्किल पे डिपेंडेंट मेथड है। ये कोई भी ऐसे मेथड नहीं है कि आप जो है कुछ कहीं से, क्योंकि ऐसे कई सारे वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगे कि यहाँ से कॉपी करो। अभी रिसेंट में मैंने एक वीडियो देखा हुआ था, उसको मैं एग्जांपल में लेना चाहूँगा, जिसमें यार इस तरीके का वीडियो बना रखा हुआ था कि भाई चैट जीपीटी पे जाओ, कंटेंट लिखवाओ किसी भी टॉपिक में उस, उससे, और फिर चैट जीपीटी से ही बोल दो कि भैया इसको जो है वो प्लेगरिज्म फ्री बना दो, और फिर प्लेगरिज्म फ्री वाले टूल में जा कर के उसको दिखा रहे हैं कि हाँ भाई ये प्लेगरिज्म बिल्कुल फ्री हो गया हंड्रेड परसेंट। और क्योंकि प्लेगरिज्म फ्री करने में भी कुछ एल्गोरिदम चलती है, उस एल्गोरिदम को वो क्रैक कर रहा तो वो प्लेगरिज्म में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट प्लेगरिज्म फ्री दिखा दे रहा है। उसके बाद जाके अपने ब्लॉग में डाल दो, आपका जो है कंटेंट रैंक कर जाएगा। भैया कंटेंट कहाँ से रैंक कर जाएगा यार, वैल्यू नाम की भी तो कोई चीज़ होती है। या तो फिर कुछ इस तरीके के वीडियोस बने हुए हैं, धमाकेदार वीडियोस, जिसमें भाई चैट जीपीटी के पास जाओ, उससे पहले इंग्लिश में कंटेंट लिखवाओ, फिर उसी से बोल दो कि इस कंटेंट को जो है वो इंग्लिश में कन्वर्ट कर दो चैट जीपीटी से ही। फिर उस कंटेंट को जो है वो किसी टूल में जा कर के दिखा दिया जाता है कि भाई प्लेगरिज्म फ्री हो गया और वो डाल दो। तो इससे बहुत सारे लोगों के माइंड में ये चीज़ आ रही है ना कि ये तो यार बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है यार कि कुछ करना ही नहीं है यार, कुछ सीखना नहीं है, एक टूल हमको बना बनाया मिल गया, हमको उस टूल का यूज़ करना है, उससे एक प्रॉम्प्ट देना है हमको कि भाई ये वेट कैसे कम करें, इसके ऊपर आर्टिकल लिख दो, फिर उसी से बोलना है कि भाई इसको प्लेगरिज्म फ्री बना दो, या उसी से बोलना है कि इसको हिंदी में लिख दो, इंग्लिश में लिख दो, फारसी में लिख दो, स्पेनिश में लिख दो, और फिर जो है वो हमारा कंटेंट रैंक कर जाएगा। क्योंकि लिए लोगों ने रूल क्या बना रखे हैं कंटेंट रैंक करने के, लोगों ने रूल ये बना रखे हैं कि यूनिक कंटेंट होना चाहिए और फिर प्लेगरिज्म फ्री का टूल का यूज़ कर लेंगे कि हाँ भाई ये कंटेंट पहले से किसी ने प्रोड्यूस ना करा हुआ हो, ये रूल बना रखे हैं। बट एक्चुअली में मुझे नहीं लगता कि यार blogging वाली फील्ड में या एसईओ में ये रूल होता है। blogging में या कोई भी कंटेंट या कोई भी वीडियो आप क्रिएट कर रहे हो तो सबसे बड़ा एक रूल होता है कि यूज़र को वैल्यू मिलनी चाहिए, उसकी एंगेजमेंट उसके साथ होनी चाहिए।
ये सब मेथड वहाँ पे ज़रूर आपके अप्लाई हो जाएँगे कि आप थर्ड पार्टी किसी सोर्स से अपने ब्लॉग पर, वेबसाइट पर traffic लेकर के आओ तो चल जाएगा कि हाँ भाई यूट्यूब पे आपने वीडियो बनाया, उससे आपने रेफर कर दिया तो वो जहाँ के वहाँ पर traffic चला गया, उसके बाद ऑप्शन नहीं है। आपने हो सकता है यूट्यूब वीडियो में वैल्यू प्रोवाइड कर दी हो, उस वैल्यू को देखते हुए वो जहाँ आप भेजोगे वो आपका विजिटर जो है वो उस प्लेटफॉर्म पर चला जाएगा, तो वहाँ से traffic ड्राइव करा, करा जा सकता है। बट आप सोचो कि यार कि गूगल में आप इस तरीके के कंटेंट यार रैंक करवा लोगे तो मैं कहता हूँ चलो यार मान लिया, क्योंकि ट्रिक्स भी चलती है ना बहुत टाइम पहले, जो कहता है इस तरीके की ट्रिक्स भी चली थी कि लोग खुद ही प्रॉक्सी का यूज़ करके अपने किसी ऐप, कोई ऐप बना करके उसी पे ऐड लगा करके खुद के ऐड पे क्लिक करके पैसा क्रिएट भी जनरेट भी कर रहे थे। तो कितने महीने, एक दो महीने बाद में गूगल ने पकड़ लिया, कहानी सब जो है वो साफ़ कर दी। गूगल क्यों पर डे बेसिस पे, पर डे नहीं सॉरी मंथली बेसिस में हर एक दो महीने में आप जो है ना कोई ना कोई एल्गोरिदम अपडेट देखते होगे, क्यों? क्योंकि यार उसको ही पता चल रहा है कि मार्केट में बहुत ज़्यादा स्पैम फैल रहा है, तो स्पैम को दूर करने के लिए वो अलग अलग अपडेट लेकर के आ रहा है। तो ये चीज़ है। तो ओवरऑल निष्कर्ष ये निकलता है ना यार कि मैं तो ये बोलूँगा कि जितने भी ऊल जुलूल तरीके आपको बताए जा रहे हैं ना, जो देखने में सुनने में बड़े ही आसान लग रहे हैं कि हाँ मैं ये करूँगा, इसमें तो कुछ है ही नहीं यार, उन तरीकों में तो यार बिल्कुल काम नहीं करना चाहिए। क्योंकि जितना आसान आपको लग रहा है ना, तो अगर उस वीडियो में पचास हज़ार एक लाख व्यूज़ आए ना, तो उन सबको वो चीज़ आसान लग रही है और सब जुट गए होंगे वो काम करने में। तो जब इतने बल्क में लोग कोई काम करेंगे तो जो एल्गोरिदम होती है वो उस चीज़ को पकड़ लेगी कि यार हाँ यार इस तरीके का कंटेंट जो है लोग जा रहे हैं चैट जीपीटी से इंग्लिश में लिखवा रहे हैं। और भाई इतना बेवकूफ़ नहीं है यार, जो इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां एआई टूल्स बना रही है, एआई अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, मशीन लर्निंग। मशीन लर्निंग का सिस्टम क्या है, वो दिए गए इनपुट से, दिए गए डेटा से सीखता है कि कहाँ पे क्या चीज़ हो रही, कैसे लोग जो है क्या चीज़ें कर रहे हैं, उसके हिसाब से एनालाइज करता है। तो एक ना एक पॉइंट में, एक ना एक सिस्टम में वो पैटर्न पकड़ ही लेगा कि लोग ऐसे पैटर्न का यूज़ कर रहे हैं, तो उसको जो है वो ब्लैकलिस्ट कर देगा। तो आपने जो महानुभाव के वीडियो देख करके देखा था कि हाँ भाई इन्होंने तो बिल्कुल प्रूफ कर दिया कि हाँ भाई चैट जीपीटी जो है वो प्लेगरिज्म फ्री कंटेंट जो है वो जनरेट कर रहा है, आपने उनका यूज़ करके एक डोमेन नेम भी उनके रेफरल लिंक से ले लिया और एक होस्टिंग में उनके रेफरल लिंक से ले ली, और आप जो है वो कुछ नहीं बस ठन ठन गोपाल बने रह जाओगे। तो वही वाली चीज़ यार मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ब्लॉगिंग एक लर्निंग प्रोसेस है, लर्निंग वाले फेस पे ध्यान दो। और ब्लॉगिंग में सक्सेस के लिए क्या इंपॉर्टेंट होता है, आपको एसईओ सीखना होता है, कोई जुगाड़ चीज़ नहीं। एसईओ सीखो, डिजिटल मार्केटिंग सीखो, किस तरीके से प्रमोट करते हैं, इवन आप ऐड चलाना भी सीखो। पेड ऐड चलाने पर भी कई बार आपका ब्लॉग जो है वो रैंक करता है। मैंने देखा न्यूज़ वाली वेबसाइटें जब साले कुछ टूल वूल बनाती है ना, तो पेड ऐड चलाती हैं उसका। एज कैलकुलेटर वाले का भी मैंने देखा था, उन्होंने पेड ऐड चला रखा हुआ था उसका, तो वो भी इफेक्ट पड़ता है कि भाई एक बार traffic आ जाएगा तो हो सकता है कुछ लोग उसको बुक मार्क कर ले, कुछ लोग उसको शेयर कर दे, तो उसकी जो है पेज लेवल पे जो है वो अथॉरिटी बढ़ जाएगी। ऐसा सब होता है, वो डिपेंड करता है आपकी अप्रोच के ऊपर। तो कुल मिला कहानी ये है कि ये ब्लॉगिंग ना एक लर्निंग प्रोसेस है, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको टेक्निकल लेवल सीखना पड़ेगा। एसईओ तो बिल्कुल मस्त, अगर आप ऑर्गेनिकली चाहते हो कि आपके ब्लॉग पर traffic आए तो एसईओ सीखने पे भाई ध्यान दो।
On page, off page, backlink किस तरीके से बनते हैं, कंटेंट राइटिंग किस तरीके से करी जाती है ना। तो ये सब प्रोसेस में भाई साल भर लग जाता है सीखने में। बट क्या लोगों की आदत क्या है ना कि भाई क्विक पैसा चाहिए। ज़्यादातर मैं देखता हूँ ना, मैंने खुद भी ये एक्सपेरिमेंट करके देखे हैं वीडियो बनाने में कि जिस भी वीडियो में या थंबनेल पे कॉपी पेस्ट करके पैसा कमाए उसमें बड़ा यार क्लिक्स आता है, उसका सीटीआर जो है ना बीस-बीस परसेंट के ऊपर रहता है। तो लोगों का एक साइकोलॉजी क्रिएट हो चुकी है, कोई सिंपल तरीका मिल जाए, मेहनत ना करनी पड़े और भाई मैं जो है वो तगड़े तरीके से पैसा कमा पाऊँ। तो भाई आप सोचो यार, हर कोई यही चाहता है कि मैं बैठे बैठे पैसा कमा लूँ, तो बट उसमें से पैसा कमा कौन पाएगा? कोई नहीं कमा पाएगा। सिर्फ टाइम वेस्ट करोगे और दूसरे का प्रॉफिट करवाओगे जो इस तरीके का वीडियो बनाता है। तो ज़्यादातर वीडियो, और फिर लोगों को क्या होता है, देखो यूट्यूब पे ना भाई क्या कॉन्सेप्ट चलता है, जो वीडियो चल जाता है उसी तरीके के क्रिएटर जो है और वीडियोस बनाते हैं, उनको फ़र्क नहीं पड़ता किसी भी चीज़ से। वो जो अगर चैनल की ग्रोथ करनी है, क्योंकि जब चैनल की ग्रोथ होगी तभी तो स्पॉन्सरशिप मिलेगी, तो भाई वो क्या रिपीटेड वीडियो उसी टॉपिक पे बनाएंगे जो कंटेंट चल जाएगा। ये एक साइकोलॉजी है, वो बनाना पड़ेगा, उसमें क्रिएटर गलती नहीं है, समझदार आपको होना पड़ेगा यार। आप अपने भेजे पे ना भूसा ना भरो, समझदार बनो कि जो चीज़ आसान है भाई वो सबके लिए आसान है, तुम्हारे लिए आसान नहीं है। अगर कोई ऐसा मेथड एग्जिस्ट करता है कि यहाँ से कॉपी करो, वहाँ पे पेस्ट करो और वहाँ पे फिर से पेस्ट कर दो और आप जो है महीने का एक लाख कमा लो ना, तो आप समझ लो कि इतनी बेरोजगारी फिर होती ही ना। तो इतना सिंपल प्रोसेस भाई है नहीं, थोड़ा सा सीरियस लो ब्लॉगिंग का। और इस प्रोसेस में जो चीज़ें सीखोगे तो मैं आपसे एक कमिटमेंट जरूर कर सकता हूँ कि हो सकता है आपका ब्लॉग रैंक ना करे, हो सकता है आप एडसेंस से जो है वो एक भी रुपया ना कमा पाओ, बट आप रियल अगर ब्लॉगिंग सीख रहे हो, रियल ब्लॉगिंग मतलब रियल कंटेंट राइटिंग, जो खुद का कंटेंट लिखना, खुद के पैराग्राफ बनाना, किस तरीके से लिखना है, खुद से इमेजेस बनाना कैनवा में जा करके जो आप अपने ब्लॉग पे लगाओगे या यूट्यूब के थंबनेल पे लगाओगे, वो खुद से बनाना। ये नहीं कि गूगल पे जाके सर्च मार लिया और कोई थंबनेल हमको मिल गया तो वही चिपका दिया जाकर, नहीं, खुद से थंबनेल बनाना ब्लॉग के लिए या यूट्यूब के लिए, खुद से कंटेंट राइटिंग करना। अगर कंटेंट राइटिंग नहीं कर रहे हो, टूल वेबसाइट की तरफ जा रहे हो तो कोडिंग सीखना, फिर एसईओ सीखना, सर्च कंसोल का पूरा नॉलेज लेना, गूगल एनालिटिक का पूरा नॉलेज लेना, अगर पेड प्रमोशन की तरफ जा रहे हो तो गूगल एड, Facebook एड, इन सब का नॉलेज लेना। तो इतनी सारी चीज़ें अगर आप सीख लोगे ना तो मैं कहता हूँ कि हो सकता है आप अपना ब्लॉग सक्सेसफुल ना बनाओ in case, but rarely chance है जितनी सारी चीज़ें सीख लोगे ना तो कहीं ना कहीं आपको सक्सेस मिलेगी मिलेगी। अगर आप कहीं ना कहीं आप पेड traffic को कहीं ना कहीं यूज़ करके जो है वो पैसा कमा लोगे, कुछ ना कुछ तो कर ही लोगे, इतनी सारी स्किल सीख लोगे। बट मैं कहता हूँ चलो आपने मोटा मोटा ये सब स्किल सीख ली तो भाई कुछ नहीं तो आपको मार्केट में जॉब हंड्रेड परसेंट मिल जाएगी। क्योंकि मुझे नहीं लगता वो नौकरी डॉट कॉम में आप जाओगे सर्च मारोगे कोई ऐसी जॉब अवेलेबल है जिसमें चैट जीपीटी को आप कोई प्रॉम्प्ट देते हो, कोई कमांड देते हो और उससे कंटेंट लिखवा करके आप ब्लॉग में पोस्ट करवा लो, इस चीज़ की जॉब जो डेटा एंट्री की कैटेगरी में आ जाएगी। तो डेटा एंट्री में आप जानते हो कितना फ्रॉड होता है ना, तो इस कैटेगरी की कोई जॉब अवेलेबल होगी। बट हाँ, अगर आप जाओगे नौकरी डॉट कॉम में तो एस ई ओ की, डिजिटल मार्केटिंग की, थंबनेल डिज़ाइन करने वालों की और आपका ये Facebook ऐड चलाने की, गूगल एड्स चलाने की जॉब भरी पड़ी हुई है। तो हो सकता है आपका ब्लॉग ना सक्सेस हो, आपकी किस्मत जो है वो ना साथ दे, बट आपकी जॉब ज़रूर लग जाएगी आपके लोकल एरिया में, जो भी नियरेस्ट में कंपनीज वगैरह होगी वहाँ पे जाओगे, अपनी स्किल सेट के बारे में बताओगे, भले ही अपनी फेलियर स्टोरी बताओगे कि मैंने ये ये करके देखा यार मेरे को जो है वो सक्सेस नहीं मिली, बट वो उससे भी होगा कि यार बंदे ने ट्राई तो करा, तो उसको मतलब कि उसने प्रैक्टिकल करके देखा है तो उसको पास नॉलेज है। और देखो यार पहली बार में आप सोचो कि यार ब्लॉग बना लो, कोई चीज़ बना लो और आपको सक्सेस मिल जाएगी ना, तो यार वो होता नहीं है। बड़े बड़े स्टार्टअप हैं, उन्होंने कई स्टार्टअप खोले, उसके बाद कोई स्टार्टअप सक्सेसफुल हुआ है। उसमें से अगर आप ओयो रूम्स का देखोगे जाकर, जो रितेश अग्रवाल जी हैं ना, उनका देखोगे तो उनसे पहले ओयो रूम से पहले भी उन्होंने एक दो स्टार्टअप खोल रखे हो। तो उनका कहना भी यही था कि भाई फटाफट स्टार्टअप खोलो, फटाफट एनालाइज करो, फ्लॉप हो रहा है फ्लॉप करो उसको और दूसरी चीज़ पर आगे बढ़ो, फिर दूसरा खोल, दूसरा स्टार्टअप की तरफ जाओ। तो जितनी जल्दी आप हिट एंड ट्राई करोगे उतनी ज़्यादा आपकी नॉलेज इंप्रूव होगी, क्योंकि भाई पहली बार में तो भाई लर्निंग फेज होता है ना, पहली बार में थोड़ी ना चीज़ें सक्सेस मिल जाती है। तो ये सब प्रोसेस होता है। और ये जो क्वेश्चन का आंसर आप जानना चाह रहे हो, मुझे email कर रहे हो या सारी चीज़ें कर रहे हो ना कि भाई ब्लॉग से मैं कब मेरा रैंक कर जाएगा, कब मेरे पे ना ब्लॉग पर traffic आ जाएगा, कब मैं उससे जो है एक लाख रुपए महीना कमाने लगूंगा। और देखो लाख से नीचे तो आजकल बात ही नहीं हो रही यार, email भी आ रहा तो उसमें भी लोग ये नहीं बोल रहे हैं कि मैं पंद्रह हज़ार कमा लूँ, एक लाख रुपए महीना सबको चाहिए, क्योंकि वो थंबनेल की साइकोलॉजी ऐसी बन चुकी है ना, थंबनेल में भी आजकल ना एक लाख रुपए से नीचे बात नहीं होती, क्योंकि भाई वो करना पड़ता है यार, वो है ही ऐसा मार्केट ही बन चुका है, लोग उसी चीज़ों पे क्लिक कर रहे हैं, उसी चीज़ों पे व्यूज़ आ रहे हैं, तो भाई उसी तरीके के वीडियोज़ बन रहे हैं। तो बट आप अपना इंटेलिजेंट जो है वो थोड़ा सा आगे बढ़ाओ यार, वीडियोस जो बन रहे हैं ना उसको एक नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखा करो, बहुत ज़्यादा सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है। देखा समझा, अच्छा ये टॉपिक होता है, ऐसा ऐसा लोग जो है वो कर रहे हैं, ठीक है। अब उससे अपना कोई नया आइडिया जो है वो ईजाद करो, ये नहीं कि वीडियो में जो बताया जा रहा है उसको एज इट इज़ फॉलो कर रहे हो, एज इट इज़ सब लोग फॉलो कर रहे हैं यार, आप उसमें अलग क्या कर रहे हो। मार्केट में वही सर्वाइव करता है ना जो कुछ अलग करता है, जो जो भेड़ चाल में चल रहा होता है ना उसका कुछ नहीं होता है। भेड़ चाल में जो आगे स्टार्टिंग में कुछ कर लेता है उसको थोड़ा बहुत कुछ होता हो, बट लॉन्ग टर्म वो भी नहीं सर्वाइव कर पाता। तो ये यार मेरा सजेशन रहेगा कि ऐसा इसका कोई एग्जैक्ट आंसर तो भाई मेरे है नहीं, लर्निंग पे फोकस करो। अगर आपकी लर्निंग स्ट्रॉन्ग हो जाएगी तो मैं कहता हूँ आप ब्लॉग से भले ही एक लाख रुपए या जो भी चीज़ें ना कमा पाओ, बट आप पैसा ज़रूर कमा लोगे। भले ही खुद के लिए ना करके किसी दूसरी कंपनी में काम करोगे, वहाँ पे आपकी लर्निंग हो जाएगी, आपको एटलीस्ट कम से कम मंथली सैलरी तो मिलेगी। फिर बैकग्राउंड में मैं ना पार्ट टाइम ये सब चीज़ें ट्राई कर, करते रहना, एक दो ब्लॉग नहीं चले तो क्या हुआ। और पहले ब्लॉग से तो बिल्कुल एक्सपेक्ट मत करो कि यार वो आपको एक लाख रुपए कमा के दे भी देगा। यार हमें कोडिंग आती थी, सब कुछ आता था, तब तो हमें तीन चार ब्लॉग शुरू में में फ्लॉप करने पड़े, उसके बाद जाके हमें रियल कहानी पता चली कि हाँ राइट डायरेक्शन क्या है, कैसे हमें काम करना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें नहीं है। और देखो जुगाड़ और टिप्स एंड ट्रिक्स इस सब के वीडियो बहुत मिल जाएंगे Youtube पे ना, उनको देखो और देख करके यहाँ एक कान से सुनो एक कान से निकाल दो, उसमें से कुछ अगर लेने लायक हो तो अपने दिमाग में रख लो, बट उसको ये नहीं, उसको फॉलो करने की ज़रूरत नहीं मेरे हिसाब से तो। क्योंकि भाई मैंने फिर से वही बोलना चाहूँगा, जो जितना सिंपल दिखता है ना वो उतना सिंपल होता नहीं है, और अगर उतना सिंपल होता है तो उसके रिजल्ट उतने सिंपल नहीं होते हैं।
उसमें फिर रिजल्ट नहीं मिल रहा होता है भाई। तो ये सब कॉन्सेप्ट रहेगा यार। तो थोड़ा सा यार सीरियस हो जाओ। लाइफ जो है एक्चुअली में इतनी आसान नहीं, लाइफ है कॉम्प्लिकेटेड, ऊपर नीचे ऊपर नीचे चलती है, दुख और सुख चलता है, सुख सुख नहीं चलता है। और ना ही कोई लाइफ में शॉर्टकट होता है कि यहाँ से उठले स्प्रिंग लगाई और एक छलांग मारी और बिल्कुल ऊपर, एक एक स्टेप करके जो है लाइफ की सीढ़ी चढ़ी जाती है। वो बहुत लकी लोग होते हैं, किस्मत वाले लोग होते हैं, जिनकी कुछ होते हैं यार लकी लोग यार ना, बट वो पॉइंट में होते हैं। और या तो फिर भाई आप लक के भरोसे बैठे रहो कि ये यूट्यूब पे कोई बंदा है वो ट्रिक बता रहा है यार, तो ये तो मस्त लग रही है, बड़ा आसान लग रहा है, इसको मैं फॉलो करता हूँ भाई, मैं तो मस्त पैसा कमाऊंगा। तो भाई वो कुछ नहीं होता यार, वो यूट्यूब पब्लिक प्लेटफॉर्म है, उसमें आप ही वीडियो नहीं देख रहे हो, बहुत सारे लोग वीडियो देख रहे हैं, तो जाने कितने लोग वो चीज़ फॉलो कर रहे होंगे। और जब तक आप उस पर काम करने बैठोगे ना, तब तक गूगल जो है उस अपना अपडेट निकाल करके उसको ब्लैकलिस्ट कर चुका होगा उस, उस सिस्टम को। तो ये चीज़ है भाई कहानी मोटी मोटी, कुछ reality थी, आपको समझ में आई हो यार तो बढ़िया है, नहीं समझ में आई हो तो आप बेफिक्र होकर के जो अपना टाइम वेस्ट कर सकते हो। एक टाइम पे आपको समझ में आएगी, क्योंकि एक टाइम में समझ में आना ही पड़ेगा। तो ये है कॉन्सेप्ट भाई। चलो यार फिर मिलते हैं किसी यार और वीडियो में यार, तब तक के लिए भाई धन्यवाद।